हाई हेलो वेलकम टू स्वामी विवेकानन कोचिंग क्लासेज यूटूब चैनल आज हम लोग कुछ भी नहीं चीज नहीं पढ़ने वाले आज हम लोग देखने वाले हैं डीटेल्ड एनालसीज आफ रीड्यूस सिलाबस ठीक है जैसे कि आपको पता है सोचल मीडिया थूरू न्यूस रूँ आपके पास वो न्यूस आई होगी कि स्टेट बोर्ड का जो ससी बोर्ड का जो कम्प्लीट सिलाबस है उसका 25% रिडक्शन आया है ड्यू टू कोवीड 19 ठीक है सबको पता है कोवीड 19 के वज़े से पूरा लागडाउन चल रहा है और जो 2020-2021 ये जो अकाड प्रड के प्रड के प्रड का जो अकाड़ी अच्छन आया है क्मप्लीट सिलाबस में ठीक है ये कुछ नई चीज नहीं है इसका प्रड के वेबसाइट पे भी अवेलेबल है ठीक है लेकिन बहुत सारे बच्चों के मुझे मैसेज आये कॉल्स आये कि वो जो पीडियव दि कमफ़टेबल नहीं है ऐसे बच्चों को प्रॉब्लेम आ रहा है ठीक है तो डोंट वरी कोई भी टेंसम नहीं लेना है मैं आज क्या करूंगा स्टेप बाइ स्टेप टेक्सबुक उठाके आपको पेज नंबर वाईस सारी चीज़े टिक करके देने वाला हूँ ठीक है तो हम लोग अगर नॉलेज के लिए पढ़ेंगे और बहुत सारी चीज़े हमें 11 और 12 में काम आने वाली है ठीक है जैसे कि फिजिक्स है, केमेस्ट्री है, बायालोजी है, मैज से ये सारी चीज़े आपको 11, 12 में भी पढ़नी है ठीक है नेक्स आगे जाके आपको कुछ एंट चीज़े बहुत सारी गायब हुई है ठीक है जैसे कि do you know करके कुछ boxes है, scientist की information है, ऐसा कुछ extra knowledge है मैं आपको stable से बताऊंगा वो सारा delete हुआ है लेकिन जो concept वाली चीज़े है वो as it is रखी है ठीक है तो मतलब क्या है कि आपको पढ़ना है, science आपको अच्छे से पढ़ना है knowledge के लिए पढ़ना है तब जाके आपको in future फाइदा होगा ठीक है तो अगर positively लेंगे तो हम सारी चीज़े पढ़ेंगे काटे सरस svcc से यह चो हमारा channel है इसके उपर आपको सारे lectures मिलेंगे ठीक है अभी हम लोग देखेंगे कि कौन कौन सा syllabus reduce हुआ है 2021 के लिए और क्या क्या पढ़ना है ठीक है तो चलो अपना textbook खोलो एक highlighter लेलो या फिर pencil लेलो मैं page number वाई सारे चीज़े आपको बताऊंगा अब बस step by step उसको note कर लो ठीक है और एक important बात मैं highlight करके बता रहा हूँ कि यह जो change है यह सिर्फ 2021 जो next academic year में आपका exam होगा आने वाले साल में जो exam होने व स्टार्ट करते हैं ठीक है तो हम लोग स्टार्ट करते हैं textbook से यह हमारा पूरा cover page है science and technology standard 10 का part 1 अभी आप लोग क्या करो पूरा step by step pencil उठाके या फिर कुछ highlighter उठाके मैं page number बताते जाओंगा ठीक है और उसको अभी क्या करोगे आप लो underline करते जाओगे या फिर वहाँ प पढ़ोगे तो आपको सारे चीज़े समझ में आ जाएगी क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है ठीक है यह इंडेक्स है अपना इसमें क्या दिया है देखो ग्राविटेशन, periodic classification of element, third chapter है chemical reactions and equations, effect of electric current है four chapter, fifth है heat, refraction of light, sixth number, seventh number है lenses, metallurgy, carbon compounds and space mission chapter के titles दिये है और उसका page number भी ह मैं एक बात यहापे clear कर देता हूँ कि जो reduction आया है 25% का जिसमें कोई भी chapter completely reduce नहीं किया है ठीक है तो बहुत ज़्यदा खूच होने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको सारे chapters actual में पढ़ने हैं बस उसमें से कुछ part reduce किया है, कुछ extra चीज़े थी वो वाली चीज़े reduce किया ह जो मैं आपको बताने वाला हूँ, page number wise बताऊंगा, आप लोग book लेके बैठो तकी immediately वही पे आप लोग टिक कर पाओगे, ठीक है, चलो start करते हैं, first chapter देखो यहापे दिया है gravitation, ठीक है, page number भी first है, इसमें देखो नीचे दिया है use of ICT, मैंने green color में highlighting किया है green color में, तो आप अपने हिसाब से आपको जो color में करना है वो करो है, फिर pencil से करो, green color की जितने भी markings आपको दिखेगी, वो वाला part आपको नहीं पढ़ना है, वो reduce हुआ है, syllabus से exclude हुआ है, ठीक है, so page number one पे देखो क्या दिख रहा है, आपको use of ICT, यह वाला part आपको नहीं करना है, फिर उसके बाद में देखो, यहाँ पे दिखता है, page number second पे, introduction to scientist, ठीक है, Sir Isaac Newton का यह complete introduction दिया था, वैसे तो जितना भी introduction to scientist दिया है, पूरे book में, वो पूरा निकाल दिया है, हटा दिया है, आपको उसको पढ़ना नहीं है, knowledge के लिए, extra knowledge के लिए, general knowledge के लिए आप लोग पढ़ सकते हो तो page number second पे, introduction to scientist इसको अटा दो, उसके बाद में circular motion and centripetal force जो उसके नीचे दिया है, यह tie a stone to one end of string से लेकर, आपको यह disc तक टीक करना है, यह आपको नहीं करना पड़ेगा, उसके बाद में centripetal force की definition है, जो मैंने green color में mark की है, वो भी आपको नहीं करना है, ठीक है, यह diagrams आपको नहीं करने है, और उसके नीचे you know that the moon से लेकर itself तब, मतलब यह सारी चीजे जो green color में mark है, वैसे तो पूरा page ही आपको यह नहीं करना है, ठीक है, next चलते है, page number 3 पे, Kepler's law वाला page है, यह सारी चीजे आने वाली है, Kepler's law बगेरा, Kepler's first law, Kepler's second law, important है, इसके लिए इसक दिया है, John's Kepler का information है, वो आपको नहीं करना है, page number 4 पे दिया है, page number 5 पे आते हैं, यह वाला जो blue color का box है, यह हटा दो, the center of mass से लेकर centroid तक, यह नहीं करना है आपको, उसके बाद में uniform circular motion, magnitude of centripetal force, यह जो paragraph दिया है, complete with derivation, यह भी आपको नहीं करना है, इसको green color से mark कर दो, ह लेकिन रखा है, speed is equal to distance traveled upon time taken, यह वाला formula रखा है, बाकि सब cut किया है, user brain power जो है, page number 5 का, वो भी हटाना है आपको, ठीक है, फिर यह solved examples दिये हैं, यह आपको करने पड़ेगे, उसके बाद यहाँ पे देखो, page number 6 पे, user brain power, do you know, यह आपको उटाना है, वैसे तो पूरे book में, use your brain power, do you know, internet के कुछ points है, scientist के कुछ points है, यह almost हटा ही दिये है, यह जो extra की information थी, बोराबर ऐसी information रखी है, कि जो next year आपको काम आने वाली है, जो conceptuals है, ऐसे points रखे हैं, ठीक है, यह जो collect information है, यह भी हटा दिया है, page number 7 पे है, ठीक है, solid examples आपको करने हैं, उसके बाद में, earth gravitational acceleration यह वाला point important है, यह भी रखा है, इन्होंने, हटाया नहीं है, variations in value of G, G की value का जो भी कुछ है, यह सारे चीज़े रखी है, ठीक है, think about में, यहाँ पे mass and weight दिया है, mass and weight, यह actually self study का point है, वो PDF अगर आपने देखी होगी, तो उसमें स्वयम अध्येन लिखा है, स्वयम अध्ये mass and weight यह point समझा, तो ही आपको next वाला point समझने वाला है, ठीक है, तो इसका मतलब यह होता है, कि आप लोग self study कर लो इसको, ठीक है, मतलब पढ़ना है, इसके उपर questions चायद नहीं आएंगे, यह clear नहीं हुआ है, अभी तक, लेकिन मैं अपना logic बता के बता रहा हूँ कि इसके पर questions नहीं आएंगे, लेकिन इसको पढ़ना जरूर है, ठीक है, वैसे भी science में बहुत सारे points ऐसे होते हैं, कि अगर वो नहीं पढ़ेंगे, तो उसके base बहुत सारा कुछ knowledge रहता है, वो समझता नहीं है, ठीक है, तो यह करना पढ़ेगा आपको, फिर भी मैंने इसको green color में mark किया है, और उसके बाजो में लिखा है self-study, तो जितने भी self-study वाले points है, यह आपको पढ़ना पढ़ेगा, उसको समझ के लेना पढ़ेगा, ठीक है, नीचे blue color का box दिया है, इसको भी नहीं करना है, हटाना है, page number 9, चलते है page number 10 पे, यहाँ पे दिया है gravitational waves, extra information है, do you know, य यह अटाना है, नहीं करना है आपको, ठीक है, फिर चलते है page number 11 पे, do you know का एक box है, वो अटा दो, ठीक है, यह page number 12 पे solved examples दिया है, example 1, example 2, इसको निकाला नहीं है, मतलब यह करने पढ़ेंगे हमको, ठीक है, important points है, gravitational potential energy, escape velocity, यह वाले points भी बहुत important है, इसके लिए वैसे ही routine पे यह वाला, इसको आपको हटाना पड़ेगा, करना नहीं है, exercise में कोई भी questions reduce नहीं किये है, वो भी वैसे ही करने पड़ेंगे, ठीक है, next शलते है, second chapter पे periodic classification of elements, इसमें आपको classification of elements का basic point है, यह green color में mark किया, इसको नहीं करना है, आपको पढ़ना नहीं है, फिर यह जो box द पढ़ाया है इसको, तो इसका जो उपर का एक जो example दिया है, lithium, sodium and potassium का, यह exam में आ सकता है, नीचे के दो examples दिये है, वो हटा दिये है, ठीक है, तो इसको ठीक से mark करो, मैंने red color से mark किया है, उसके बाद में page number 17 पे, do you know का box है, वो नहीं करना है, उसके नीचे newlands octave का एक law था, जैसे ही, यह law आमने देखा, डोबेराने, ट्राइट्स का, वैसे ही, same law है, newlands octave, यह भी नहीं करना है, इस box हो हटा दिया है, page number 18 पे चलते है, introduction to scientist है, यह हटाना है आपको, ठीक है, page number 19 पे use your brain power है, इसको भी हटाना है, page number 20 पे कुछ भी reduction नहीं है, page number 21 पे use your brain power है, इसको हट हटाना है अपको, ठीक है, फिर page number 20 पे, next 22 पे, group and electronic configuration, यह जो can you tell के 4 questions है, यह हटाने है, इसको नहीं पढ़ना है, इसके answers लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, फिर do you know का एक box है उसके नीचे, page number 22 पे, वो भी नहीं करना है, ठीक है, page number 23 पे आते है, यहाँ पे periods and electronic configuration करके एक point है, और 1, 2, 3, ऐसे 3 important basic questions दिये है, ठीक है, अभी इसको हटा दिया गया है, लेकिन self study है यह, मतलब इसको स्वयमद्देन करना है, मराथी में इसको मुल्य मापनातुन वगड़ ले, परन्तु स्वयमद्देन करना है, मतलब self study करना है, ठीक है, क्योंकि यह points important ह है, ठीक है, तो इसको भी mark कर लो, self study में लिखा है मैंने, page number 24 पे आते हैं, या पे भी यह जो तीन questions है, यह भी self study के questions है, अभी मैं बार-बार नहीं बताऊंगा, self study दिखा इसका मतलब है, क्योंकि नहीं आएंगे, लेकिन फिर भी क्या है, उसको पढ़ना है, क्योंकि वो question basic है, important concept है, जो next point में काम आएगा, ठीक है, next 25 पे कोई भी reduction नहीं है, क्योंकि यह बहुत important point है, ठीक है, फिर 26 पे भी कोई भी exclusion नहीं है, 27 पे आते हैं, या पे internet my friend, read the following reference book, यह हटाना है, ठीक है, लेकिन इसको भी self study दिया है, ठीक है, 28 पे आते है, do you know का एक box है, इसको भी 9 पे, कुछ भी exclusion नहीं है, चलते हैं, next chapter पर, chemical reactions and equations, इसमें can you recall के दो questions है, नीचे भी a question दिया है, यह basic questions होते है, previous knowledge base, यह नहीं करना है आपको, फिर chemical reactions क्या होती है, definition और उसका explanation दिया है, simple सा part है, जो अर्ड़री पढ़ा है, 7th 8 में यह भी नहीं करना है, उसके नीचे box दिय था, physical change और chemical change का, वो भी complete exclude किया है, नहीं करना है आपको, page number 31 पे आते हैं, इसमें find out करके question है, observe and keep record, यह नहीं करना है, practical best questions है, फिर चलते हैं, page number 22 पर, जिसमें कोई भी exclusion नहीं है, 23 पे आते हैं, जहांपे try this दिया है, apparatus, chemicals, procedure, यह वाला part exclude किया है, but it is a self study, मतलब इसको पढ़ना पढ़ेगा आपको, ठीके knowledge के लिए पढ़ना पढ़ेगा, do you know किया है, यह पूरा complete excluded है, find out भी नहीं करना है, ठीके, page number पे आते हैं, 35, 35 पे use your brain power दिया है, A and B questions नहीं करने हैं, 3, 4 questions दिये हैं, यह भी नहीं करने हैं, फिर उसके नीचे, 36 page number पे, self study के 3 questions है, use your brain power, 1, 2, 3 questions है, इसको self study करना है, मतलब पढ़ना है, फिर उसके नीचे decomposition, reaction क्या होता है, उसका एक practical best question दिया है, practical procedure दिये है, यह भी self study है, ठीक है, फिर उसके नीचे आते है, page number 37 पे, जिसमें can you recall दिया है, यह भी नहीं करना है, टिक करते जाओ फटा-पट 38 पे आते हैं, कुछ भी नहीं है, सब पढ़ना पढ़ेगा, endothermic, exothermic reaction, double displacement reaction, यह important point है, इसके लिए रखा आई इसको, page number 39 पे आते हैं, to carry out endothermic and exothermic processes, इसका एक practical best question दिया है, यह नहीं करना है आपको, लेकिन इसके अंदर, sodium hydroxide being corrosive, handle it carefully in the presence of teacher, मतलब sodium hydroxide वाला जो point है, ठीक है, chemicals अगर हम लोग use करते हैं, endothermic, exothermic में, तो यह वाला point self study दिया है, क्यों दिया है, क्योंकि वो थोड़ा सा knowledge base है, practical पे, time पे आपको इस सब बताया जाएगा, ठीक है, तो यह self study वाला point है, exam में question नहीं आएगा, लेकिन पढ़ना पढ़ेग फिर उसके नीचे use your brain power दिया है, one and two questions नहीं करना है उसको, फिर उसके नीचे can you tell है, ठीक है, one, two, three, four, five, six questions है, इसको self study करना है, ठीक है, फिर उसके नीचे page number 40 पे कुछ भी exclusion नहीं है, 41 पे दिया है, do you know का एक box, उसको अटा दो, ठीक है, फिर 42 पे आते है, उसमें भी do you know क box है, almost do you know, use your brain power, can you tell, can you recall, introduction to scientist, ये सारी चीज़े हट गई है, मतलब एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं पढ़ना है, ठीक है, सिर्फ काम की चीज़े, concept वाली चीज़े पढ़नी हैं आपको इस बार, ठीक है, नीचे दिया है, use your brain power, one and two questions, ये भी हटाना है, page number 43 पे आते है, can you tell का question है, इसको self study करना है, मतलब पढ़के लेना एक बार, ठीक है, फिर do you know का एक box है, page number 43 पे, ठीक है, उसको भी exclude करना है, नीचे आते, page number 44 पर वापे find out दिया है, ये भी हटाना है आपको, लेकिन ये self study दिया है, ठीक है, क्योंकि important है, how are the black and silver utensils and platinated greenish brass utensils clean, इसको कैसे clean करते ह है, important question है, देखेंगे हम लोग इसको भी, ठीक है, rancidity वाला point भी important है, इसको नहीं अटाया है, exercise में से कोई भी exclusion नहीं है, as it is करना है, reactions वेगरा, सब वैसे ही रखा है, ठीक है, last minute project दिया है, 46 page number पे, उसको self study करके दिया है, मतलब ये करके लेना पड़ेगा, पढ़ना ठीक है, फिर चलते हैं, next chapter पे, effect of electric current, 4 chapter है, इसमें, can you recall के questions है, 1 and 2, इसको अटा दो, फिर कुछ basic information है, what is electric current and all, उसको भी अटा दो, observe and discuss में कुछ questions दिये है, practical base, ठीक है, उसको भी अटा दो, page number 47 है, right, 48 पे, think about it का एक box है, उसको अटा दो, फिर page number 49 पे always remember है, ठीक है, कुछ numbers दिये है, units दिये है, conversion units, उसको पढ़ना है, self study दिया है इसको, ठीक है, हटाना नहीं है, knowledge के लिए पढ़ना है, what is kilowatt, ठीक है, उसको conversion वेगरा दिया है, उसको पढ़ लो, find out दिया है, page number 49 पे, वो भी self study है, ठीक है, फिर do you know का एक column है, page number 50 पे, उसको complete exclude किया है, ठीक है, MCB वेगरा किसे बोलते है, MCB switches, वो कुछ काम का नहीं है, इसके लिए उसको हटा दिया, ठीक है, page number 50 पे, ये solid examples है, actually थोड़ असा PDF में इसमें गडबड है, numbering में, तो हम तो रिस लेंगे ने, इसमें, पूरा पढ़ेंगे, example 1, 2, 3, and 4, इसके मैंने self study लिखा है यहाँ पे, ठीक है, मतलब question आये नाये, थोड़ा सा हम लोग extra इसमें पढ़ लेंगे, ठीक है, वैसे भी knowledge कहां हमारा वेस्ट होने वाला है, काम में तो आएगा, ठीक है, page number 51 पे वही, solid examples, page number 52 पे introduction to scientist का box है, hands, christine, or state का information दिया है, वो complete excluded है, then always remember का box है, 52 प self study, ठीक है, page number आते है, next 53 पे कुछ भी exclusion नहीं है, सब करना है, 54 पे भी कुछ भी exclusion नहीं है, 55 पे भी नहीं, ठीक है, यह सारा important है, plannings, left hand roll, what is electric motor, फिर उसका description, detail में करना है, 56 पे भी कुछ exclusion नहीं, 57 पे आते है, galvan और मेंटर का एक point दिया है, उसको आपको हटाना है, वो नह करना है, ठीक है, फिर आते है, page number 58 पर, वापर introduction to scientist है, Michael Faraday की information है, नहीं करेंगे उसको हम लोग, फिर 59 पे आते है, alternative current, direct current, यह बहुत important point है, actually, लेकिन इसको इसको इसके लिए self study में रखा है, ठीक है, मतलब पढ़ना है, questions नहीं आएंगे, ठीक है, page number 59, AC and DC current, page number 60 पर भी एक self study का point है, ठीक है, what will be required to make a DC generator से लेकर, DC generator का एक last वाला point है, उसको self study करना है, उसको समझना है, ठीक है, बाकी exercise में से कुछ भी अटाया नहीं है, as it is a, solid examples, और solid examples, वगरा सारी चीज़े करनी है, ठीक है, आगे चलते है, chapter number 5, heat, page number 62, ठीक है, इसका latent heat का एक try this का example है, ठीक है, एक practical example है, वो हटाना है, नहीं करना है उसको, page number 63 पर कुछ भी exclusion नहीं, page number 64 पर भी कुछ हटाया नहीं, 65 पर भी नहीं, 66 पर भी नहीं, ठीक है, सब करना है, 67 पर introduction to scientist है, जूल का, वो हटाना है, 68 पर भी कुछ exclusion नहीं, सब करना है, 69 पर use of ICT दिया है, वो हटाना है, ठीक है, और 70 पर यह जो solid examples यहाँ पर दिया है, second example हम लोग करेंगे, और example number 3 जो दिया है, इसको नहीं करना है, ठीक है, यह excluded है, फिर आते है exercise पर exercise का, यह जो second question है, graph वाला, observe the following graph, and third भी वैसे ही है, what is, mean by specific heat capacity, यह भी है, यह दोनो self study के point है, मतलब इसको समझना है, अगर आप यह नहीं समझे के तो आपको next point नहीं समझेगा, इसके लिए इसको पढ़ना पढ़ेगा, करना पढ़ेगा, question जरूर नहीं आएंगे, ठीक है, page number 71, 72 पर कुछ exclusion नहीं है, फिर जलते हैं, next chapter number 6, reflection of light, ठीक है, इसमें भी 73 पर exclusion नहीं, 74 पर भी कुछ exclusion नहीं, 75 पर एक box दिया है, absolute refractive indices, जिसमें substance refractive index, substance refractive index दिये है, ऐसे, यह जो exclude किया है, मैंने cut किया है, यह वाला part, इसको आप लोग नहीं करेंगे, यह जो last वाला part दिया है, carbon dye sulfide, dense flint glasses, यह वाला part दिया है, इसको करना पड़ेगा, cut किया हो portion को आप लोग नहीं पड़ोगे, लेकिन यह self study है, ठीक है, उसका मतलब तो अभी आप लोग समझी गए हो, 76 पर twinkling of stars दिया है, exclude किया है, इसको नहीं पड़ना है, और can you tell के दो questions है, यह भी आप लोग नही पड़ेंगे, फिर आते है, 77 पे, use your brain power, इसको भी हटा दो, page number 78 पे, कुछ भी exclusion नहीं, 79 पे भी नहीं, पूरा exercise जैसे का वैसा दिया है, सब करना पड़ेगा, फिर आते है, chapter number 7, that is lenses, ठीक है, lenses पे, page number 80 वैसे ही रखा है, no change, 81 पे भी no change, 82 पे, try this का, एक practical example है, ठीक है, उसको अप लोग अटा देंगे, 82, page number 82, try this, फिर आते हैं, 83 पे, इसमें कोई भी exclusion नहीं, 84 पे भी exclusion नहीं, 85 पे भी नहीं, ठीक है, फिर 86 पे भी नहीं, 87 पे भी नहीं, क्योंकि ये वाला जो eyes का part है, ये बहुत important है, human eye, उसका structure, उसका working, ठीक है, ये सब important point है, नीचे 87 पे do you know दिया है, इसको self study करना है, पड़के लेना है इसको, फिर आते है, page number 88, कोई भी exclusion नहीं, ये सब बहुत important है, myopia, hypermetropia, prisbiopia, ये सा change, 89 पे भी कोई change नहीं, 90 पे telescope का information दिया है, that is excluded, removed from your syllabus, page number 90, 91 पे refractive telescope का example दिया है, ये वाली information पे भी question नहीं आएंगा, on the other hand से लेकर obtain तब, ठीक है, page number 91 पे है, exercise का कोई भी exclusion नहीं, ठीक है, फिर आते है, most important chapter, metallurgy, page number 93, ठीक है, 8 chapter है, metallurgy, इसका think about it, नहीं करेंगे हम लोग, can you tell, उसके नीचे, physical properties of metals, जो की बहुत basic है, अल्रड़ी पढ़ा है, हमने 8 standard में, इसके लिए इसको exclude किया है, हटा दिया है, physical properties of non metals, metals, दोनों भी हटा दिया है, इसको green color से mark कर लो, ठीक है, फिर आते है, page number 94 पर, do you know दिया है, यहाँ पर यह भी हटा दो, ठीक है, फिर यहाँ पर try this दिया है, जो कि एक practical example है, ठीक है, मतलब oxygen के साथ कैसे reactions होती है, metals की, ठीक है, उसका एक practical example है, जिसमें उन्होंने copper, sodium and lead, यह हटा दिया है, लेकिन उसके साथ में, aluminium, iron, magnesium, zinc, इसको र तो इसको mark कर लो, आपको जैसे लगता आपके language में आप लोग लिख सकते हो, मैं मेरे इसाब से बता रहा हूँ कैसे याद रखना है, कैसे tick करके लिखना है, अब आपके इसाब से आपके language में आपके लिख लो, ठीक है, 95 page number, यहाँ पर भी जो first line दिये है, दो reactions है, sodium के, उस इसको हटाना है, sodium, potassium reacts rapidly and vigorously with water and liberates hydrogen gas, यह वाले दो reactions, questions इसके उपर नहीं आएंगे, ठीक है, इसको exclude किया है, 95 page number है, 96 पे आते हैं, reactions of metals with salts and other metals, यह भी यह practical example है, procedure, apparatus, chemicals सब अटा दिया, diagram भी हटा दिये है, यह हम लोग नहीं करेंगे, 8.4 diagram, ठीक है, page number दिया है, 96, इसको भी mark कर लो, फिर आते हैं, page number 97 पे, जिसको सब पढ़ना है, कोई भी exclusion नहीं, 97 पे, 98 पर, फिर से वही किया है, properties of ionic compounds का एक practical example है, ठीक है, जिसमें chemicals use होते हैं, sodium chloride, potassium iodide and barium chloride and water, ठीक है, तो उसमें से potassium iodide वाली reaction पूच सकते हैं, sorry, potassium iodide वाली जो reaction है, उसको mark किया है, मतलब यह exclude किया है, ठीक है, लेकिन, आप लोग sodium chloride, barium chloride और water इसके सारे reactions करोगे, ठीक है, तो वो लग हम लोग जब chapter देखेंगे, तब यह सारी चीज़े हम लोग देखेंगे, don't worry about it, ठीक है, बस mark कर लो अभी, फिर उसके बाद में, page नमर 99 पे कोई भी exclusion नहीं, 100 पे आते हैं, उस पे भी कोई exclusion नहीं है, यह बहुत important points है, और interesting भी है, basic properties of metallurgy, concentration of ores, will fitable method वगरा, hydraulic separation method वैसे ही रखा है, magnetic separation method यह भी वैसे ही रखा है, fraud, flotation, यह सारे methods है, ठीक है, यह importance के लिए रख दिया इसको, internet is my friend, from page 101, नहीं पढ़ना है, इसको exclude करना है, page 102 पे आते हैं, do you know का एक box है, leeching के बाजु में, उसको भी हटा दो, page 102, फिर आता है, page 103 पर, उसमें भी कोई exclusion नहीं, 104 पे भी नहीं, 105 पे, thermit welding का, यह एक diagram था, do you know का box, इसको हटा दिया है, फिर page 105 पे फिर से collect information है, यह भी हटा दिये है, page 106 पे कोई भी exclusion नहीं, 107 पे भी नहीं, फिर आते है, page 108 पर, do you know का box है, उसको अटा दो, collect information है, वो भी अटा दो, exercise में कोई भी change नहीं, next chapter पे आते है, carbon compounds, chapter number 9, can you recall, यह हटा दिया है, यह actually बहुत important chapter है, carbon compounds, next 11, 12 standards, science के लिए बहुत important है, इसमें ज़्यादा exclusion नहीं दिया है, can you recall का basic questions है, which you have studied, already in 8th and 9th standard, उसको अटा दिया, फिर आते है, page number 1010 पर, नीचे दिया है, can you tell का एक box, जिसको self study करना है, page number 111, कुछ भी exclusion नहीं, 1012 पर, do you know का एक box है, उसको अटा दो, 113 पर, कोई भी exclusion नहीं, 114 पर नहीं, ठीके, 115 पर भी नहीं, यह बहुत important chapter है, इसके लिए इसको exclusion बहुत कम दिया है, do you know का box है, 116 पर, उसको अटा दो, 117 पर भी कुछ exclusion नहीं, फिर 118 पर भी नहीं, 119 पर भी exclusion नहीं है, 120 पर भी नहीं, ठीके, 121, सब पढ़ना है, 122, 123, सब हम लोग पढ़ेंगे, बहुत important chapter है, 124, 125, 126, ठीके, कुछ भी exclusion इस chapter में नहीं दिया है, as it is, पढ़ना है, क्योंकि बहुत important chapter है, knowledge point of view, ठीके, page number 127 पर बसे do you know का box है, उसको अटा दो, 128 पर ये एक्स्ट्रा इंफर्मेशन दी है, alcohol का, इथेनोएक एसीड का, उसके उपर question नहीं आएगा, बट इस important है, इसके लिए self study दिखाया है, इसके बाजु में, page number 1929 पर भी कोई exclusion नहीं, 130 पर भी नहीं, 131 पर micromolecules, manmade macromolecules इसका information दिया है, extra information है थोड़ी सी, theoretical है, इसके लिए इसको अटा दिया, टिक कर लो, 131 page number, ठीके, फिर यहाँ पर आते है, page number 132 पर पूरा page ही अटा दिया है, पूरा page, यह structures वेगेरा, बहुत बच्चों को हार जाते थे, ethylene, sterine, vinyl chloride, acrylene, nitrile, tetrafluoroethylene, यह सब पढ़ना नहीं है, अभी याद रखने की ज़रुरत नहीं है, ठीके, इस साल के लिए, ठीके, यह changes जो है, यह सिर्फ 2021 के लिए है, these changes are not permanent, ठीके, 133 पे भी पूरा, almost यह पूरा पार्ट ही अटा दिया है, यह जो box था, बहुत tricky जाता था बच्चों को, ठीके, तो यह भी आपको नहीं पढ़ना है, use your brain power भी नहीं पढ़ना है, structures वगरा याद नहीं रखने है, ठीके, exercise में कोई भी exclusion नहीं, यह जो reactions है, IUPAC nomenclature है, यह बहुत important point है, उसको रखा है, ठीके, फिर आते हैं, last chapter पे, chapter number 10, space missions, इस पे भी, do you know, scientist का information दिया है, ठीके, राकेश शर्मा, इनका information है, इसको भी अटा दिया है, ठीके, फिर can you recall का, यह जो question है, इसको भी अटा दिया, can you tell जो है, यह भी अटाया है, page number 135, page number 136 पे, use of ICT है, उसको भी अटाना है, 137, कोई भी exclusion नहीं, 138, कोई भी exclusion नहीं, 139 पे, do you know का एक box है, फिर salt examples दिये है, यह भी थोड़ा सा tricky लगता था बच्चो को, यह भी हटा दिया है, पढ़ना नहीं है आपको, ठीके, 139 का salt examples and do you know, ठीके, 140 पे आते हैं, यह सारी important points है, satellite, launch, vehicles वेगरा, यह ऐसे ही रखे हैं, फिर आते है, page number 141 पे, यह आपे do you know का एक box दिया है, इसको हटाना है आपको, ठीके फिर 142 पर, राके शर्मा कलपना चावला सुनिता विल्यम्स, इनका कुछ information दिया है, ठीके, space mission में इनका बहुत बड़ा योगदान है, इनको भी नहीं पढ़ना है, आपको knowledge के लिए आप लोग पढ़ सकते हैं, exam में questions इनके उपर नहीं आएंगे, 143 पर introduction to scientist again, विकरन सारा भई, ठीके, इनको भी exclude किया है, फिर page number 144, जो exercise के points है, इसमें कोई भी exclusion नहीं, as it is सब चीज़े आपको पढ़नी है, ठीके, तो ये था हमारा पूरा book, मैंने line by line, page number wise, सारी चीज़े आपको क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, self study क्या है, ये सारी चीज़े आपको बता दी है, ठीके?